हलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूटूब चेनल केमलेब सोल्यूशन में जैसा कि आपको पता है हमारे पावर प्लांट, फर्टिलाइजर प्लांट and other any mini and largest plant सभी में कूलिंग वाटर और बॉयलर वाटर की अत्यदिक रिक्वाइरमेंट होती है तो इस रिक्वाइरमेंट में अनेक पेरामेटर की एनालिसिस करते हैं जिसमें एक एनालिसिस सिलिगा की बहुत इंपोर्टेंट होती है क्योंकि सिलिगा एनालिसिस एक ऐसा पार्ट है जो पूरी बॉयलर की efficiency and cooling tower की efficiency पर डिपेंड होता है तो इस इनालिसिस को करने के लिए हमारा क्या प्रोसेस है और क्या क्या रिएजेंट की requirement होती है आज हम इस वीडियो के में ये सब चीजें जानेंगे तो आईए अब शुरू करते हैं हम के how to analysis in silica boiler water and cooling water तो सबसे पहले जो determination of silica है कलरी मेत्रिक मॉली ब्लेड रियक्टिव सिलिका तो इस मेतड कवर दा है पोटो मेत्रिक डिटर्मिनेशन ओफ मॉली ब्लेड रियक्टिव सिलिका in water दोज फोर्म अब सिलिका विच आर मॉली ब्लेड रियक्टिव इंक्लूड simple silicate, monomoric silica and salicylic acid and an undetermined fraction of polymeric silica और silica में क्या interference रहता है कि जो अपने water की quality है अगर वो उसका color और turbidity सही खराब है तो उसको अपने को filter paper की सायता से remove करना चाहिए ताकि अपने photometer में जो absorbance देखते हैं उसमें interfere ना करें तो silica के लिए कैकर reagent की requirement होती है यह चीज अब हम देखते हैं तो store all reagent to be used in this method in polyethylene of other suitable plastic bottles तो इसमें पहला reagent जो है वो है amino naphthol sulfonic acid solution तो इसको prepare करने के लिए मैं क्या करना होगा कि dissolve 0.5 gram of 1 amino 2 naphthol 4 sulfonic acid in 50 ml of dm water और इसमें 1 gram of sodium sulfite मिलाते हैं दोनों को dissolve करते हैं after dissolving add the solution of 100 ml of solution containing 39 gram of sodium hydrogen sulfite और इन दोनों solution को अलग-अलग 100 ml prepare करके दोनों को mix करके 200 ml के solution तैयार होता है जिसको हम dark plastic bottle में store करते हैं दूसरा रिजेंट है अमोनियम मॉली ब्लेड सोल्यूसन जो 10% का होता है 100 gram per liter तो डिजेल 20 gram of ammonium मॉली ब्लेड इन 200 ml of water तीसरा होता है hydrochloric acid जो 1 by 1 का prepare करते हैं mix 100 ml of concentrate hydrochloric acid in 100 ml of dm water और 200 ml solution बना prepare हो जाता है चोता होता है oxalic acid solution यह भी 100 gram per liter होता है यानि dissolve 20 gram of oxalic acid in 200 ml of water तो यह 4 reagent अपने silica analysis में काम आते हैं तो इन 4 reagent के बाद में एक और हम calibration के लिए silica का standard प्रिपेर करते हैं जो 1 ml is used to 0.1 mg silica का standard होता है तो dissolve 0.473 gram of sodium metasilicate in dm water and dilute to 1 liter जब इसको 0.473 gram को sodium metasilicate को 1 liter dm water में dissolve करते हैं तो 1 ml is used to 0.1 mg silica का standard तैयार हो जाता है अब आगे हम क्या करते हैं के लिब्रेशन एन इस्टेंडराइजेशन फोर इस्टेंडर्ड इन थे 2200 mg पर लिटर रेंज सेट दा स्पेक्ट्रो फोटोमीटर एट 815 nm एन रीड दा एब्जर्बेंस ओप इस्टेंडर्ड अगेंस्ट रिजेंट ब्लेंग जो रीजेंट ब्लेंग के रूप में अपन काम लेते हैं तो जो चारों अपन ने सॉल्यूशन प्रिपेर किये थे SCL, Oxalic Acid, Ammonia Moly Blade और अनसा इन चारों का रीजेंट ब्लेंग प्रिपेर करके फोटोमीटर में ब्लेंग सेट करते हैं उसके बाद में जो अपन ने सिलिका का स्टेंडर्ड प्रिपेर किया है उसको ट्वेंटी टू एक अजार माइक्रोग्राम पर लिटर रेंज में अलग-अलग स्टेंडर्ड अपन सेट करते हैं और उनकी एबजर्बेंस जब 815 एनेम पर देखते हैं तो प्रतेक की जो रीडिंग अपने को एबजर्बेंस मिलती है उसके लिए लीनेर ग्राफ प्लोट करते हैं तो प्रिपेरे केलिब्रेशन करूं और मेजर्मेंट 815 एनेम बाई प्लोटिंग एबजर्बेंस वर्सिस कंसेंट्रेशन ओप ग्राफ तो जो ग्राफ आता है या आता है माइक्रो ग्राम पर लिटर ओन लीनेर ग्राफ पेपर अब सिलिका इनालिसिस की प्रोसीजर प्रोसीजर में क्या करते हैं कि ट्रांसफर 50 ml अन एलिक्यूट डाइलूटेट तो 50 ml अब दे सेंपल अगर इसमें टर्वेडिटी है और कोई इम्पूरिटी है तो 0.45 ml फिल्टर पेपर से इसको पहले फिल्टर करते हैं और इसको 50 ml तक मेक अप करते हैं तो जैसे सिलिका की रेंज की अकोर्डिंग अपन सेंपल वोल्यूम लेते हैं से किसी में सिलिका ज़्यादा है तो अपन 1 ml 2 ml 5 ml 10 ml कितना भी सेंपल ले सकते हैं काईडिया से और उसके बाद में उसमें जितना वोल्यूम से 50 ml करने के लिए जितना सेस रहता है उसमें डीम वाटर मेकप करके और अपन एक निस्सित वोल्यूम 50 ml प्रिपेर करते हैं 50 ml प्रिपेर करने के बाद में इसमें पेला रियेजन डालते हैं 2 ml हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो अपनने वन बाई वन का प्रिपेर किया था उसके बाद में 2 ml ammonia moleplate solution डालते हैं और बीकर को अच्चे से हिलाते हैं और एकजेक्ट 5 मिनिट के लिए रख देते हैं 5 मिनिट पूरे होने के बाद में 2 ml एक जेलीक एसिड मिलाते हैं फिर उसको mix करते हैं फिर 2 ml एमिनो नेप्थोल सलफोनिक एसिड मिलाते हैं इन दोनों reagent को डालने के बाद में इसको 10 मिनिट के लिए रख देते हैं proper mix करके और 10 minute wait करते हैं उसके बाद में जो अपने को reagent blank जो photometer में reagent blank set करना है तो 4 reagent का blank set करते हैं और auto zero करते हैं photometer को auto zero करने के बाद में फिर अपन silika की absorbance देखते हैं तो prepare a reagent blank by treating a 50 ml of illiquid of water measure the absorbance of the sample at 815 mm against the reagent blank silika concentration in microgram per liter may be read directly from the calibration curve at 815 mm prepared उसके बाद में जो अपने absorbance आती है वो microgram per liter में अपने silika calculate करते हैं absorbance into factor divided by volume of sample तो जो absorbance है वो अपने photometer direct दिकाता है factor जो अपने linear graph से plot करके और calculate करते हैं वो factor होता है और जो volume of sample जो अपनने लिया है इस base पे हम हमारी silika ग्यात कर सकते हैं तो कोई सा भी boiler का sample हो या cooling water का sample हो उसमें हम suitable sample volume लेकर यह procedure अपना कर हम अपनी silika calculate कर सकते हैं तो thank you very much आपको हमारा वीडियो कैसा लगा गर वीडियो पसंद आये तो please like करें share करें और हमारे चैनल को subscribe करें thank you very much